अगर आपको वह समझ में आ गई तो इसको समझने में भी आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा अब देखो इसके रियक्टेंड कौन-कौन से पहले तो आपको वह ध्यान होने चाहिए आपको जो सबसे पहले लेना वह क्या लेना अलफा अमीनो बीटा कीटो एस्टर अलफा अमीनो बीटा कीटो एस्टर मतलब कि अलफा पर तो अमीनो गुरुप जुड़ा हुआ है और बीटा पर कौन जुड़ा हुआ बच्चो किटों गुरुप जुड़ा हुआ है अब देखो यहां पर क्या है कि अलफा अलफा कैसे है यहां यहां यह कौन सा कारवन यह papar Пос OderdT यह यह prima है तो यह Romeo बीटा किटोस्टर और क्या चाहिए आपको बीया कीटो सिंतिस्ट एंश्टे सर्फ में लिए कौन सी का misf बड़ी पॉजिशन ही यहे कौन सी पॉजिशन है और आप इसको बनाएंगे कैसे देखो बहुत ध्यान से इनको बनाते जाना सबसे पहले आपको स्रुक्चरी बनानी वहीं आपने कार्भूनिल की बना ली और यहां पर आपने लगा दिया CH ठीए इस ट्रुक्चर को बना रहे हैं अब यहां आप लगाईए CH और यहां है बच इस एस्ट को तो लगा दिए साइड में इसकी रेक्ष्ण कहां में कोई काम है नहीं तो यहां पर यहां पे आप जाएगा यह लगा दीजिए आप यहां पर चूंठ करने वाले हैं तो यहां पर आप जाएगा नजर आएगी कि हाँ वे कुछ कैसे होने वाला है क्योंकि अभी तक हम यहीं करते आ रहे हैं देखो यह फिर से क्या करने वाला अपनी रेक्शन शो करने वाला है कि यह जो क्या होगे इसके पास लॉन पे और होंगे कार्बनल क्या करेगा वह इलेक्ट्रोन ले लेगा ने तो क्या ले लिया अपने यह नेगिटिव चार्ज अपने उपर ले लिया और अब यहाँ पर आ गया नेगिटिव ठीक है इस एनस्टू जो था इसने किसको डोनेट कर दी इस कार्बन तो यह पॉजिटिव चार्ज खतम हो जाएगा क्योंकि उसको तो इलेक्ट्रोन मि पीछे वाली बात हैं सारी की सारी तो जैसे है पॉजिटिव निकलेगा फिर से कौन पकड़ लेगा यह पकड़ लेगा तो इसका यह जो आपना नाइट्रोजन है उसका बच्चो क्या खतम हो गया और यहां पे सिर्फ क्या बचा एक एच बचा है और इसका जो बॉंड बन दोलों पेर निकले पेर यहां पेर नौन पेर किसको पकड़ लेंगे एक पोजिटिव को यहां जाएगा एक एक पोजिटिव गया और आ जाएगा आ गया न यहां जुख जाएगा अब यह क्या करेगा ओक्सिजन ने जैसे लोन पर डोनीट किये तो उसके उपर आया positive oxygen के उपर stable नहीं है इलेक्रोल लेके फिर भाग जाएगा यहां से H2O बाहर जा चुका है इसको साथ कर देजी एक बरी हमारे पास all-or condition के उसको बहुत ध्यान से लेक्ट अब इस condition को यहां से भी एक है एक बाहर जा चुका है और C पे क्या आ गया एक negative charge क्या आ गया वच्छो यह जो कार्बोनल है यहां से हटा करके इनका आपस में क्या बनना चाहिए बॉंड बनना चाहिए अब देखो अब क्या होना बाती रहता है अब जैसे ही यह जो कार्बोनल है वो अपनी reaction शो करेगा वह यह ले लेगा electron यहां आ जाएगा बच्छो negative charge और इस कार्बन पर क्य जाएगा positive charge जैसे positive आया है तो अब देखो यहां पर भी acid group है और यहां है कार्बोनल ग्रूप तो इनके बीच में यह वाला कार्बन ही है तो इसका मतलब इसका जो H होगा वह acidic होगा होगा कि नहीं होगा तो यहां से क्या बहर जाएगा बच्छो H positive आया बहर जाएगा अब आपको फिर से बता है कि इस O पे क्या है negative charge यह इसको पकड़ लेगा यहां पर आ जाएगा H और यहां जो negative आया था क्योंकि जैसे ही कोई H positive डोनेट करता है उसके उपर तो negative charge रहे गई क्योंकि जो H है उसके जो electron है वो तो उसी carbon पर रहे गई तो वो double bond आ जाएगा यहां प हमारे पास all over देखिए यह कैसा दिखाई पड़ रहा है कि यहां से 1H बाहर जा चुका है यहां पर double bond आ चुका है oxygen पर क्या है बच्चों अभी OH की condition है किसकी है OH यहां पर बन गया है उसका जो negative charge पर खतम हो चुका है यहां पर क्या है यह और हमारे पास सिर्फ एक acidic H बचता कों से वाला है यह दोनेट कर सकता है कि अपने इलेक्रोन यहां दे सकता है इस कार बन के ऊपर और खुद में जा सकता है क्यों कि यह कार्बन और यह एक अश्ट्रोप है उसके पास जो कारद रूबड रोग उसका जो ईसको यहां से जाएगा H positive charge और इस कार्बन पर हैं कि इसको बाहर निकाल दीजी है यहां सुवफबल और यहां है क्योंकि और गया तैड यह क्रवश एं जाट क्परि आज दिया जाएगा और इनके बीच में आपस नहीं बन जाएगा यह पॉजिट्व है यहां पर बन जा रहेते क्या वह बनाएंगे अब्वह तो नहीं बना हैं तो वो किसमें कर्मोंट हो जाता है कार्बॉक्स लखने कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि